राजस्थान की इस पिंक सिटी में रियान पराग खूब गरजे हैं। दिल्ली और RR के बीच मुकाबला चल रहा था। पहले बल्लेबाजी कर रही थी राजस्थान की टीम और पहले 10 ओवर में सिर्फ सत्तावन रन बने थे और टीम बहुत संकट में थी। उसके बाद संकट मोचन बनकर आए रियान पराग और अश्विन, दोनों ही खिलाड़ियों ने इस टीम को एक सौ पचासी रनों तक पहुंचाया और रियान पराग ने 45 गेंदों में नाबाद चौरासी रन बनाए, जिसमें सात चौके और छह गगनचुंबी छक्के शामिल हैं। इस युवा खिलाड़ी ने विश्व के सबसे तेज गेंदबाजों में से एक और विश्व के सबसे अच्छे गेंदबाज का अगर बात की जाएगी तो Anrich Nortje का उसमें नाम आता है। उस गेंदबाज को एक ओवर में 25 रन मारे, यानी कि ऑलमोस्ट गेम अब राजस्थान की ओर लेकर वो चले गए हैं जब टीम एकदम मझधार में फंसी हुई थी। लेकिन रियान पराग की बल्लेबाजी में इतना निखार अचानक से आया कैसे? दरअसल रियान पराग ने जब पहला मैच हुआ था लखनऊ के सामने, वहां भी तिरालीस रन बनाए, अर्धशतक से चूक गए थे, लेकिन यहां कोई मौका नहीं छोड़ा। टीम संकट में थी और मजबूती से संकट मोचन बने और टीम को बाहर निकाला। रियान पराग की बल्लेबाजी में इतना निखार इसलिए आया है क्योंकि पिछले कुछ समय तक रियान पराग के एक्शंस इतने ज्यादा होते थे कि वहां पर बल्लेबाजी थोड़ा ओवरशैडो रहती थी और एक्शंस की वजह से इतना दबाव रहता था कि वो उस तरह की बल्लेबाजी नहीं कर पाते थे। और आज रियान पराग ने यह करके दिखाया कि राजस्थान की मैनेजमेंट ने जितने सालों से उन पर वो भरोसा दिखाया, टीम में अपने साथ जोड़ कर रखा, वो सारा रीपे किया इस खिलाड़ी ने। इसकी आलोचना भी जमकर की जा रही थी फैंस के द्वारा जब इससे रन नहीं बनते थे, लेकिन आज जिस तरह की भरपाई की और जिस तरह के छक्के मारे हैं इस खिलाड़ी ने, इस खिलाड़ी ने पोटेंशियल दिखाया है और आने वाले समय में ये भारत के लिए भी खेलता हुआ नजर आएगा। आपका क्या मानना है रियान पराग की इस बल्लेबाजी को लेकर, हमें कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।